हेलो अरिवन कैसे हैं सभी आई होप सभी ठीक होंगे दिखो गाइज आपका जो जेकी ऐसे सभी का फॉट्ट क्लास का एक्जाम हुआ है उसमें से एक क्वेशन यह भी आया था 28 थैप को यह भी डिसकस कर लेते हैं अचली यह शूड गया था जो मैंने वीडियो डाली है तो यह क्वेशन को डिसकस कर लेते हैं किस तरह इसको सॉल्व करना है बहुत एजी सा क्वेशन है टू सिलेंडर्स और सेम वाल्यूम है रेडियाई एव देर रेडियाई इंडी रेश्यो थी इस टू वाल्यूम यह दियू है आपके एक्जाम में बोलता है दोन्नों का वाल्य वह क्या है सेम है ठीक है तो मैं इसको रेश्यो में अगर वाल्यूम निखू हूँ जा मैं रिखो वी वन की वैल्य ओके निकाल निखालनी है अगर फार्माल ये R1 है ये H1 है ये R2 है और ये H2 हो तो हमारे पास क्या बचा R2 और H1 एकोस तो R2 कर स्केर इंटो H1 अब देखो जहाँ पर H2 है स्वरी अब देखो मुझे रेश्यो निकालने कि इसकी H1 इस्टू H2 H2 को इदर बेज दो और R1 को इस तरफ बेज दो तो देखो क्या हो जाएगा H1 upon H2 equals to इदर क्या है R2 का स्केर और इदर क्या जगा निचे R1 का स्केर R1 और R2 की रेश्यो दिए देखो R2 कितना दिया था आपका 1 दिया था और R2 कितना दिया थी इसका भी square उसका भी तो whole square लेख सकता हमें means h1 upon h2 क्या हो जाएगा 1 upon 9 यह answer होगा आपका जो कि क्या है d option d option is your right answer कि height की ratio पुछी होगी थी जब volume दिया है और radia क्या ratio दिया हुआ था इस तरह से इस question को solve करना था I hope जो आपको समझ आ गया होगा किस तरह से इस question को adapt करना होता है तो ultimately आपको यह पता होने चाहिए जब volume दिया हो तो आपकी height की ratio क्या हो जाती है r2 upon r1 का whole square यह formula होता है question करने का तो अगर आपको वीडियो से कुछ सेखने को मिला है तो वीडियो को like करो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो बाइ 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 जब आसे जब